टोंक ने बनास नदी की गहलोग घाड पर निर्मान दिन राजिस्तान के सबसे बड़े पुल के दस मैई की शाम आंधी और बरसाथ के बीच निरे पांच गड़र जहां इसके निर्मान और गुनवत्ता पर सवाल खड़े कर दिये हैं वहीं निर्मान की कच्वाचाल की बीच गड़र गिरने की कारण और ठेकेदार की लापरवाही को भी अधिकारियों का संद्रक्षन नसर आने लगा है ब्रीच के पांच गड़र गिरने की आठ दिन बार जैपूर से सो किलो मीटर की दूरी तैकर पी डब्यूडी के चीफ इंजीनिर क्वाइलिटी कंट्रोल दे चीफ इंजीनिर निर्मान अधिकारियों की लवाजुमी के साथ बनास नदी और बनास ब्रीच की गिरे हुए ग मीदिया से दूरी बनाकर वापस डेपू लोगता ही मुनासिब समचा मानों के पास मीदिया के किसी सवाल का जवाब नहीं और जाच के नाम पर सिर्फ खाना पूर्पी की जाए तो अगिस्को ही तरह दोड़ां का जोपी को आधि बनास नेगा की को इद फाना परसुक्रेशलियों की जहांक कर दोड़ार आपकार आप टरभी कर दिएज़च से कोई फ़ूरा आपकर द देक कोल दोड़ाएं, प्रस्तलियों की अच्वाश्वाश्य जेए वाट्यों के झाल झाल झाल